चैनल JJba academy में आज हम बात करने वाले हैं Jamia Millia Islamia का प्रोस्पेक्टस 2021 एंड 22 के जो रिज़ल्ट डेट दिया गया है, क्या ये नकली है या क्या जामिया अपने बातों पे सही नहीं उतर रहा, तो इस चीज़ पे बात करेंगे। क्योंकि एंट्रेंस एग्ज़ाम तो इस प्रोस्पेक्टस डेट के हिसाब से ही हुआ है, लेकिन रिज़ल्ट की जब बारी आती है तो जामिया इतना लेट क्यों कर रहा है, जिससे ये नहीं पता चलता कि जो प्रोस्पेक्टस में लिखा गया है वो सच है या जो बाहरी लोग बता रहे हैं वो सच है कि दो दिन में, चार दिन में, ये सब जो चीज़ें हैं। बहुत सारे यूट्यूबर हैं जो जो ये चीज़ बता रहे हैं कि दो दो तीन दिन में, वो भी क्या करें कि वो पूछ रहे हैं तो उनको यही पता चल रहा है, तो ये मामला है। तो अब लोग हम लोग बात करेंगे कि इसमें क्या है, तो ये भी आपको देखना ज़रूरी है कि इम्पोर्टेंट डेट जो है ये क्या था आपके लिए, कि ऑनलाइन प्रोस्पेक्टस जो है सत्रह मई को आया, फिर उसके बाद जो है एडमिट कार्ड जो है पंद्रह जुलाई को रिलीज होना शुरू हो गया, फिर इंटरेस्ट टेस्ट जो है छब्बीस जुलाई को जो है ऑनवर्ड हो गया। तो ये सारी चीज़ें अभी देखिए क्या है कि यहाँ पे दे रखा है last date of submission qualification exam result, तो तीस सितंबर तक लास्ट डेट है, ये भी आपको जानना ज़रूरी है। तो तीस सितंबर तक आपका लास्ट डेट है, यही आपको चीज़ दिखाना था मुझे। और हम लोग बात करते हैं कि पेज नंबर आपको जाना है कितने पे, पेज नंबर पे जाना है थर्टी, यहाँ पे आपको ये पेज नंबर है सेवेंटी नाइन पे, ठीक है, सेवेंटी नाइन पे आपको जाना है। आप यहाँ देखिए कि सारे जो रिजल्ट डेट दे रखे हैं, क्योंकि टेस्ट डेट तो सेम है, सबका टेस्ट डेट सेम है, लेकिन रिजल्ट डेट की जब बारी आती है तो रिजल्ट डेट चाहे सीनियर सेकेंडरी की हो या UG and PG course की हो या Diploma की हो, सारे रिजल्ट डेट जो है अपने टाइम से निकल जा रहे हैं कि नहीं उसी टाइम पे आ रहा है। क्योंकि बीएफए का रिजल्ट अभी तक आ जाना चाहिए था लेकिन आया नहीं, बीएफए अप्लाइड हो गया, पेंटिंग हो गया, सारे रिजल्ट आ जाने चाहिए थे जो आया नहीं है। तो अब हम आगे बात करते हैं कि क्या मतलब ये कोई ऐसा डेट आएगा जैसे कि प्रोस्पेक्टस पहली बार आया, फिर दो दोबारा आया एग्ज़ाम डेट, फिर उसके हिसाब से जो है एग्ज़ाम हुआ, तो ये हम लोग बात करेंगे। लेकिन अभी जो है आपके सामने जो ये पेज दिख रहा है ये जो है जामिया का प्रोस्पेक्टस है, इसमें जो है एग्ज़ाम रिजल्ट का टाइम कुछ और है, लेकिन अभी रिज़ल्ट का कोई अता पता नहीं है। तो हम लोग इसी बात करेंगे कि क्या कोई नया नोटिस आएगा जिसमें रिज़ल्ट डेट आपका दिया होगा, या कोई अलग से जो है रिज़ल्ट डेट सितंबर मंथ में जो है आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि सबसे पहले जो है सीनियर सेकेंडरी का ही रिज़ल्ट आएगा, कोई जो पहला है उसके बाद बी एफ ए अप्लाइड हो, पेंटिंग हो, ये सब का आएगा। धीरे धीरे सारे जो है जिस तरह से एंट्रेंस एग्जाम हुए उसी तरह रिज़ल्ट भी आना शुरू होगा। तो ये आपको बहुत ज़रूरी जानकारी है कि ये आप समझ लें कि रिज़ल्ट डेट जो है प्रोस्पेक्टस के हिसाब से नहीं आ रहा है, तो सेशन भी आपके प्रोस्पेक्टस के हिसाब से चालू नहीं होगा इस बार, तो आपका जो सेशन है वो काफ़ी लेट होगा। और रिज़ल्ट की बात करें तो सितंबर मंथ मान लीजिए UG एंड PG के लिए एंड जो है सीनियर सेकेंडरी के लिए तीस अगस्त जो है और फर्स्ट वीक सितंबर का रख लेते हैं। अब ये है कि लोग प्रयास कर रहे हैं क्योंकि जो इसमें हैं क्या बोलते हैं सीनियर सेकेंडरी वाले बच्चे हैं वो मैसेज करना शुरू कर दिए हैं, तो अब UG एंड PG वालों से भी मैं निरोध करूंगा, अपरोध करूंगा कि आप लोग करिए, मैसेज करिए आप लोग। और ज़्यादा से ज़्यादा जो है आ, आप फ़ोन करिए हेल्प डेस्क नंबर पे, जो हेल्पलाइन नंबर है उस पर फ़ोन करके पूछिए कि सर रिज़ल्ट क्यों नहीं आ रहा है। सबकी जिम्मेदारी है ये चीज़ और सबको करना चाहिए। ये हमारा ये है कि आप लोग करिए, क्योंकि रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा लेट होता जा रहा है। इतना लेट नहीं होना चाहिए, क्योंकि जितने भी कॉलेज हैं वो खुलते जा रहे हैं, तो रिज़ल्ट आने में देर क्यों कर रहा है ये जामिया। और बाकी यूनिवर्सिटी की बात करें तो धीरे धीरे सबका रिज़ल्ट शुरू भी हो चुका है थोड़ा बहुत, लेकिन अभी कोई यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम भी नहीं हुआ, एंट्रेंस एग्ज़ाम, कुछ का जो है डेट शीट भी नहीं आया। तो ठीक है, ये भी चलता रहता है। तो हम लोग आपसे अपलोड कर रहे हैं कि आप जो है मैसेज करें या हेल्पलाइन नंबर पर फ़ोन करें और पता करें कि जो प्रोस्पेक्टस के हिसाब से एंट्रेंस एग्ज़ाम लिया है आपने, तो रिज़ल्ट क्यों नहीं आ रहा है प्रोस्पेक्टस के हिसाब से। तो ये गलती किसकी है, तो जामिया की है, और नहीं तो जामिया कुछ नोटिस जारी करे कि इतने से इतने रिजल्ट आएगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलना।